माही को लेकर अक्सर योगराज का गुस्सा फूपता रहता है, मगर इस बार उन्होंने कपिल देव का नाम लेकर भी अपनी भडास निकाली है। माही को लेकर अक्सर योगराज का गुस्सा फूपता रहता है, मगर इस बार उन्होंने कपिल देव का नाम लेकर भी अपनी भडास निकाली है। उन्होंने ये तक कहा कि अगर उनकी पत्नी योगराज सिंग को लेकर चली जाती तो वह दूसरी शादी करके एक और बेटा पैदा करेंगे और उसे क्रिकेट बनाएंगे। योगराज दुनिया को दिखाना चाहते थे कि वह क्या चीज है। इस बातचीत के दौरान उन्होंने कपिल देव पर अपनी भडास निकाली। योगराज सिंग ने कहा, मैं जिंदगी में लोगों को दिखाना चाहता हूँ कि योगराज चीज किया है, जिसको तुमने नीचे गिराया है। आज सारी दुनिया मेरे पैरों के नीचे है, सलाम करती है। और वो लोग जिन्होंने बहुत मुरा किया था, किसी को कैंसर है, किसी का घर तूट गया, कोई मगर गया और किसी की घर में बेटा ही नहीं है. आप समझ रहे हो मैं किसकी बात कर रहा हूँ. उस आदमी ने जो किया वो आपके ग्रेटेस्ट कैप्टन ओफ ओल टाइम मिस्टर कपिल देव, उसको मैंने कहा था कि वो हाल करके छोड़ूंगा, दुनिया थूखेगी तुझ पर. आज योगराज सिंग के पास तेरे ट्रोफी है और तेरे पास एक ही है वर्ल्ड कप. योगराज सिंग में इस इंटर्व्यू के दौरान एम इस धोनी को लेकर भी कई करव मैंने जिंदगी में कभी दो काम नहीं किये. पहला, मैंने कभी उन लोगों को माफ नहीं किया, जिन्होंने मेरा साथ बुरा किया. दूसरा, मैंने कभी उन्हें गले नहीं लगाया, भले ही मेरे घरवाले या मेरे बच्चे ही क्यों नहूं. उन्होंने आगे कहा, उस आदम धोनी ने मेरे बेटे की जिंदगी तबाह की है। युवराज चार-पांच साल और क्रिकेट खेल सकता था। उसके साथ जो मिले हुई लोग हैं उनको सलाम। लेकिन मैं बता दू कि युवराज जैसे बेटा कोई पैदा करके दिखाए। गौतम गंभीर और वीरेंद्र से जाग बोल चुके हैं कि युवराज सिंग जैसा प्लेयर न कभी पैदा हुआ था और नहोगा। यह हमें नहीं कह रहा बलकि दुनिया कहती है। युवराज को भारत रत्म से सम्मानित करना चाहिए। उसने कैंसर से जूजने के बावजूब देश के लिए वर्ड कप जीत नहीं जाड बदा प्लेश झार्ण है। झारत रत्मसीी कॉशब